Hello friends, welcome in let's rock engineers dot com. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे देख सकते हैं कि आपकी Facebook profile कौन चेक कर रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप देखना चाहते हैं कि आपकी Facebook profile बार बार कौन देख रहा है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे आप देख रहे हैं रेड कलर से सब्सक्राइब का बटन है, आप उसके ऊपर क्लिक कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और आपको इसी तरीके से इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। अगर आपने सब्सक्राइब के ऊपर क्लिक कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं कि हमारी प्रोफाइल कौन चेक कर रहा है बार बार। तो इसके लिए आपके पास गूगल क्रोम का होना ज़रूरी है। तो आप देख लीजिए, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ सिंबल कि मैंने गूगल क्रोम में इसे खोला हुआ है ब्राउज़र पेज को। तो आपको पास क्या है कि गूगल क्रोम होना चाहिए। अगर गूगल क्रोम नहीं है तो आप नहीं देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप गूगल क्रोम को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर मैं एक न्यू टैब खोलता हूँ। न्यू टैब खोलूँगा तो यहाँ पर मैं गूगल को सर्च करता हूँ। ये देखिए गूगल हमारे सामने आ गया है। यहाँ पर मैं लिखता हूँ फेसबुक फ्लैट एक्सटेंशन। आप देख रहे हैं आपको फेसबुक फ्लैट एक्सटेंशन लिखना है। जब मैं इसके ऊपर क्लिक किया और ये सर्चिंग कर रहा है, ये देखिए अब आपको क्या करना है, आपके सामने सेकंड लिंक आ रहा है और नीचे इसकी रेटिंग भी शो हो रही है। आप देख रहे हैं कि इसकी फोर रेटिंग है। आपको इसको ओपन करना है। तो ये देखिए मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो ये फाइल खुल रही है, पेज खुल रहा है। तो ये देखिए पेज खुल गया है। तो आपको क्या करना है, ऊपर से आप यहाँ पर देख रहे हैं एड टू क्रोम, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐड एक्सटेंशन की ऑप्शन आएगी, तो आप उसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। मैंने ये पहले से ही करके देख लिया था कि ये वर्क करता है भी या नहीं, फिर मैं अपने फ्रेंड्स को बता बताऊं कि ये अगर वर्क करता है, अगर वर्क नहीं करता तो बताने का क्या फ़ायदा। तो इसीलिए मैंने पहले से ही इसके ऊपर क्लिक किया था और यहाँ पर ऐड एक्सटेंशन की ऑप्शन आई थी तो मैंने उसके ऊपर क्लिक कर लिया था। तो ऐड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, एक यहाँ से न्यू टैब खोल लीजिए। जब आप न्यू टैब खोल लेंगे तो यहाँ पर आपको अपनी फेसबुक की आईडी को लॉगिन कर लेना है। तो ये देखिए मैंने अपनी फेसबुक की आईडी को ओपन कर लिया है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मैंने अपनी फेसबुक की आईडी को लॉगिन कर लिया है। फेसबुक की आईडी लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख रहे हैं फर्स्ट आपकी प्रोफाइल पिक्चर होगी, first second third. Third option आप देख रहे हैं प्रोफाइल विजिटर्स, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है।
जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपको सभी के यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि टोटल ट्वेंटी यहाँ पर दिख रहा है कि तो इन्होंने मेरी प्रोफाइल को चेक किया है। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर ट्वेंटी आ गए हैं प्रोफाइल। तो यहाँ पर मैं चेक कर सकता हूँ कि इन्होंने मेरी प्रोफाइल को चेक किया कि ये कौन है। तो जैसे कि मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ये देखिए इसके बारे में पूरा खुल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी करें, शेयर भी करें, जो कि दूसरों तक इसके बारे में इंफॉर्मेशन पहुंच सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। खुश रहिए।